नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Patna में खुलेंगे तीन बड़े अस्पताल, इस जिलों के लिए भी आया प्रस्ताव। आलू के नीचे बरामद हुई विदेशी शराब की बोतलें। वैकल्पिक व्यवसाय के लिए सरकार देगी इतने लाख रुपए। स्कूल एजुकेशन इंडेक्स में Bihar को लगा झटका। अपने जन्मदिन पर सौरव गांगुली ने शेयर किया दिल को छू लेने वाला वीडियो। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Patna में खुलेंगे तीन बड़े अस्पताल, इस जिलों के लिए भी आया प्रस्ताव। राज्य निवेश प्रोत्साहन परिषद की अड़तालीसवीं बैठक जो कि विकास आयुक्त की अध्यक्षता में आयोजित की गई थी, उसमें Bihar की राजधानी Patna के आसपास में तीन बड़े अस्पतालों के निर्माण को लेकर एक हजार एक सौ सत्रह करोड़ से अधिक निवेश प्रस्तावों को क्लियरेंस मिल चुका है। बता दें कि Patna के जिन तीन स्थानों पर अस्पताल का निर्माण किया जाएगा उसमें धनरुआ में दो सौ तिरपन करोड़ रुपए के निवेश से एक हजार बेड, खगौल के रूपसपुर में उन्नीस दशमलव चार चार करोड़ रुपए के निवेश से सौ बेड और बिहटा में बयालीस करोड़ रुपए के निवेश से तीन सौ बेड के अस्पताल शामिल हैं। इसके अलावा राज्य के कई अन्य जिले भी हैं जिनके प्रस्तावों को मंजूरी मिली है, जिनमें सारण में गरखा में एक सौ सात करोड़ रुपए के निवेश से चार सौ पचास बेड, चंपारण स्थित पोखरियाल में दस करोड़ रुपए के निवेश से सौ बेड, मुजफ्फरपुर में नौ करोड़ रुपए के निवेश से एक सौ छह बेड और भागलपुर में आठ करोड़ रुपए की निवेश से पैंसठ बेड के अस्पताल के प्रस्ताव शामिल हैं। इसके अलावा एक और अन्य अस्पताल के निर्माण को लेकर Patna में मंजूरी मिली है। पांच विश्वविद्यालय के VC पर राजभवन का बड़ा आदेश। राजभवन के द्वारा बीते दिन अधिसूचना जारी कर Bihar के पांच विश्वविद्यालयों के कुलपति पर किसी भी प्रकार के नीतिगत निर्णय लेने पर रोक लगा दी गई है, जिनमें जयप्रकाश विश्वविद्यालय, भूपेंद्र नारायण मंडल विश्वविद्यालय, Patna विश्वविद्यालय, ललित नारायण मिश्र विश्वविद्यालय और कामेश्वर सिंह दरभंगा विश्वविद्यालय के कुलपति शामिल हैं। बता दें कि राजभवन की ओर से जारी किए गए अधिसूचना में निर्देश देते हुए कहा गया है कि इन विश्वविद्यालयों में किसी भी प्रकार के नीतिगत निर्णय या किसी भी प्रकार की नियुक्ति या स्थानांतरण आदि की कार्रवाई न करे। इसके अलावा किसी भी नई योजना या अन्य कार्य जिनमें वित्तीय दायित्व का निर्धारण हो रहा हो, उस तरह के निर्णय भी न लिया जाए। वहीं विशेष परिस्थिति में कुलाधिपति से पूर्वानुमति हासिल करना होगा। मालूम हो कि राजभवन की ओर से यह निर्णय इसलिए लिया गया है क्योंकि इन विश्वविद्यालयों के कुलपति का कार्यकाल जल्द ही समाप्त होने वाला है। Bihar में केंद्रीय जीएसटी संग्रह में हुई बढ़ोतरी। वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस की तुलना में दो हज़ार बाईस तेईस के दौरान Bihar में केंद्रीय जीएसटी के संग्रह में उन्नीस दशमलव पाँच शून्य प्रतिशत की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। बता दें कि वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में राज्य में कुल केंद्रीय जीएसटी संग्रह अठारह हजार दो सौ नवासी करोड़ की प्राप्ति हुई थी। वहीं वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में केंद्रीय जीएसटी संग्रह कुल इक्कीस हजार दो सौ करोड़ रुपए किया गया, जो निर्धारित लक्ष्य से बीस हजार करोड़ से भी अधिक है। वहीं चालू वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में केंद्रीय जीएसटी संग्रह बाईस हजार करोड़ रुपए से अधिक बताया जा रहा है। मालूम हो कि वर्ष दो हज़ार बाईस में और तेईस में केंद्रीय जीएसटी संग्रह Bihar और झारखंड को मिलाकर यानी कि Patna और रांची जोन का है। लेकिन अगर हम बात करें सिर्फ Bihar की तो वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में केंद्रीय जीएसटी संग्रह कुल सात हजार एक सौ तैंतीस करोड़ हुआ था, जो वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में बढ़कर आठ हजार पाँच सौ चौवन हो गया। इसमें केंद्रीय उत्पाद कर समाहित नहीं है।
Bihar के अभ्यर्थी राज्य में ही देंगे NTA की सभी परीक्षाएं। अब Bihar के दूर दराज के अभ्यर्थियों को NTA यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के जरिए होने वाली सत्रह तरह की राष्ट्रीय स्तर की परीक्षाओं में प्रदेश में ही केंद्र उपलब्ध कराया जाएगा। बता दें कि इसके लिए NTA के सहयोग से शिक्षा विभाग के द्वारा तैयारियां शुरू कर दी गई है। वहीं इस संबंध में शिक्षा विभाग और केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के विभागों के साथ एक प्रारंभिक दौर की बातचीत भी हो चुकी है। बता दें कि इस प्रबंध के बाद Bihar के अभ्यर्थियों को राज्य के बाहर जाकर परीक्षा देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जिससे कि उन्हें परेशानी का भी कम सामना करना पड़ेगा। मालूम मालूम हो कि यह बात All India Survey on Higher Education report 2021-22 के लिए हो रहे सर्वे के संदर्भ में राज्य और केंद्रीय अफसरों के बीच चल रही बातचीत के दौर से सामने आई है। दरअसल अब इस सर्वे में ए I S H E के द्वारा NTA को भी भागीदार बना लिया गया है। सर्वे के संदर्भ में बताया गया कि Bihar के दस शिक्षण संस्थानों में नामांकनों की क्रॉस जांच कर ली जाए। मालूम हो कि पिछली ए I S H E की तुलना में नई ए I S H E में Bihar में नामांकन में दो लाख का इजाफा हुआ है। वैकल्पिक व्यवसाय के लिए सरकार देगी इतने लाख रुपए। राज्य में कई बार ऐसा देखा जा रहा है कि शराब कारोबारियों पर छापेमारी किए जाने के दौरान मद्य निषेध टीम को ग्रामीण एवं परिवारों के भारी विरोध का सामना करना पड़ रहा है। इससे निपटने के लिए Bihar सरकार के द्वारा सतत जीविकोपार्जन योजना चलाई जा रही है। बता दें कि इसी योजना के तहत सरकार के द्वारा चिन्हित इलाकों के सूचीबद्ध लाभुकों को अपना व्यवसाय शुरू करने के लिए साठ हजार रुपए से लेकर एक lakh रुपए तक की राशि देने का प्रावधान है। मालूम हो कि इस संबंध में उत्पाद मद्य निषेध और निबंधन विभाग के अवर सचिवों के द्वारा सभी अधीक्षक और सहायक आयुक्त को निर्देश दिया गया है कि वह राज्य के सभी मोहल्लों और टोलों को चिन्हित करने का काम करे। इस बारे में विभाग के संयुक्त आयुक्त श्री कृष्ण पासवान के द्वारा कहा गया कि जो लोग भी अवैध शराब के कारोबार से जुड़े हैं वह निर्धन परिवार से आते हैं। ऐसे में इन इलाकों में इस योजना पर काम किया जाए तो इस तरह की कारोबारी में खुद कमी आएगी। आलू के नीचे बरामद हुई विदेशी शराब की बोतलें। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी हमें आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन अवैध शराब तस्करी पर लगाम लगाने के लिए उत्पाद विभाग के द्वारा भी जीतोड़ कोशिश की जा रही है, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कमी देखने को नहीं मिल रही। बता दें कि ताजा मामला Bihar के गया जिले के डोभी थाना की पुलिस ने डोभी गया सड़क मार्ग में मौर्या होटल के समीप का है, जहाँ से Patna के उत्पाद विभाग की टीम और डोभी थाना की पुलिस के द्वारा संयुक्त रूप से कार्रवाई करते हुए एक आलू भरे ट्रक से भारी मात्रा में विदेशी शराब बरामद की गई है और साथ ही ट्रक चालक को भी अपनी गिरफ्त में लिया गया। बता दें कि ट्रक चालक की पहचान हरियाणा जिला मोहाली अंतर्गत सोहना गांव के मलकृत सिंह के रूप में की गई है। मालूम हो कि छापेमारी में कुल तीन हजार छह सौ बत्तीस लीटर विदेशी शराब बरामद किए गए हैं। मत्स्यजीवी सहकारी संघ इस दिन मनाएगा मछुआरा दिवस। Bihar राज्य मत्स्यजीवी सहकारी संघ की सैंतीसवीं वार्षिक आम सभा 10 जुलाई 2023 को मछुआरा दिवस समारोह के रूप में मनाया जाएगा। बता दें कि समारोह में राज्य के मत्स्यजीवी सहकारी संघ के नवनिर्वाचित अध्यक्ष, मंत्री एवं सदस्यगण शामिल होंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बात की जानकारी Bihar राज्य मत्स्यजीवी सहकारी संघ के प्रबंध निदेशक के द्वारा दी गई है। मालूम हो कि Bihar राज्य मत्स्यजीवी सहकारी संघ के प्रबंध निदेशक का नाम ऋषिकेश कश्यप है। वहीं इन सब के अलावा सामने आई जानकारी के अनुसार इस कार्यक्रम का उद्घाटन केंद्रीय मंत्री बनवारी लाल वर्मा के द्वारा की जाएगी। विद्युत विनियामक आयोग के आदेश की अनदेखी, राज्य के लोगों को निर्बाध बिजली मिल सके इसके लिए विद्युत विनियामक आयोग के द्वारा पाँच साल पहले सप्लाई कोड में बदलाव करते हुए डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी को रोज कम से कम 21 घंटे बिजली सप्लाई करने का आदेश दिया गया था। वहीं अगर बिजली इससे कम घंटे सप्लाई की जाती है तो उसका फिक्स चार्ज भी कम लेने का निर्देश दिया गया था, लेकिन आयोग के द्वारा दिए गए इन निर्देशों का पालन नहीं किया जा रहा। दरअसल भीषण गर्मी के दौरान पिछले महीने राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों के औसतन 20 घंटे से कम बिजली सप्लाई की गई, लेकिन फिक्स चार्ज पूरा वसूला गया। इस बारे में बिजली कंपनी मुख्यालय के अधिकारियों के द्वारा बताया गया कि ऐसा इसलिए हो रहा क्योंकि पोस्टपेड मीटर में रीडिंग कर बिल बनता है, ऐसे में घंटे का हिसाब नहीं हो रहा, जिसका असर ग्रामीण क्षेत्र में देखने को मिल रहा। महावीर मंदिर में Rudrabhishek के लिए अब तक 1100 लोगों ने कराई बुकिंग। 4 जुलाई से सावन के महीने की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में Bihar की राजधानी Patna में स्थित महावीर मंदिर में श्रद्धालुओं की भीड़ में काफी बढ़ोतरी हो रही है। मालूम हो कि महावीर मंदिर में तीन शिवलिंग है, जिस पर Rudrabhishek करने के लिए अब तक लगभग 1100 लोगों के द्वारा बुकिंग करवाई गई है। दरअसल सावन के महीने में भीड़ को देखते हुए Rudrabhishek के लिए बुकिंग की शुरुआत कर दी जाती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि महावीर मंदिर में मौजूद तीनों शिवलिंग पर पंद्रह पंद्रह बार Rudrabhishek किया जाएगा। Rudrabhishek को लेकर आचार्य किशोर कुणाल के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि महावीर मंदिर के तरफ से Rudrabhishek कराने के लिए दूध, दही समेत सभी चीजों की व्यवस्था कर ली गई है। उन्होंने कहा कि इस बार सावन दो महीने का है, इसलिए उम्मीद की जा रही है कि इस बार ज्यादा संख्या में लोगों को Rudrabhishek करने का मौका मिलेगा और लगातार बुकिंग भी हो रही है। भगवान भोलेनाथ पर फूल की माला से सुशोभित की जाएगी। साथ ही साथ सुबह पाँच बजे से लेकर रात दस बजे तक Rudrabhishek किया जाएगा। Patna में Shilpa shetty ने जताई लिट्टी चोखा खाने की इच्छा। बीते दिन शुक्रवार को Bihar की राजधानी Patna में कल्याण ज्वेलर्स के शोरूम के उद्घाटन को लेकर बॉलीवुड एक्ट्रेस Shilpa shetty पहुंची। इस दौरान उनकी एक झलक पाने के लिए लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। बता दें कि Shilpa shetty के द्वारा लोगों से भोजपुरी में संवाद किया गया। उन्होंने लोगों से पूछा का हाल बा और कैसन बानी रहुआ लोग। उन्होंने कहा कि वे पहले भी Patna आ चुकी हैं। जिस तरह भारत के नक्शे में Bihar दिल के पास है, ठीक उसी तरह Bihar उनके भी दिल के काफी करीब है। इसके साथ ही इस दौरान Shilpa shetty के द्वारा मगही पान और लिट्टी चोखा खाने की भी इच्छा जताई गई, जिस पर उन्हें वहां मौजूद लोगों से सलाह दिया गया कि वे सत्तू भी पिए, जिसके बाद Shilpa shetty के द्वारा इसे अगली बार पीने का वादा किया गया। इंटर उत्तीर्ण छात्राओं के लिए दो सौ अड़सठ करोड़ रुपए जारी। Bihar सरकार के द्वारा बारहवीं उत्तीर्ण छात्राओं के लिए प्रोत्साहन राशि दी जाती है ताकि वे अपनी आगे की पढ़ाई को जारी रख सके और सशक्त बन सके। इसके साथ ही राज्य सरकार की ओर से यह राशि बाल विवाह को रोकने के लिए भी छात्राओं को दी जाती है। ऐसे में बता दें कि Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा इंटर यानी कि बारहवीं उत्तीर्ण छात्राओं के लिए दो अड़सठ करोड़ रुपए जारी कर दिए गए हैं, जो छात्राओं को प्रोत्साहन राशि के रूप में दिए जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar सरकार के द्वारा यह प्रोत्साहन राशि मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत जारी किया गया है, जो वर्ष 2023 में Bihar सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त बोर्ड से उत्तीर्ण सभी कोटि की लड़कियों को मिलेगा। मालूम हो कि इस योजना के तहत हर छात्र को एक मुश्त पच्चीस हजार रूपए दिए जाते हैं। ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर से जुड़ गया Bihar. बीते दिन शुक्रवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर परियोजना के न्यू दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन से Bihar के सोन नगर तक 5,705 करोड़ रुपए की लागत से बने एक सौ सैंतीस किलोमीटर लंबे नए रूट का हरी झंडी दिखाकर उद्घाटन किया गया, जिसके बाद अब Bihar भी इस कॉरिडोर से जुड़ चुका है और इस रूट पर आवाजाही भी शुरू हो गई है। मालूम हो कि यह सेक्शन मौजूदा Patna से हावड़ा व दिल्ली मुख्य लाइन से भी भीड़ भाड़ कम कर देगा और पूर्व मध्य रेलवे के अंतर्गत चलने वाली ट्रेनों की रफ्तार को और भी गति देने का काम करेगा। बता दें कि इस डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर परियोजना के ईस्टर्न रीजन में Bihar के भभुआ, रोहतास, औरंगाबाद व गया जिले से होकर मालगाड़ियां गुजरेंगी। इस कॉरिडोर के Bihar के दो सौ उनतालीस किलोमीटर के क्षेत्र के लिए ग्यारह स्टेशन बनने हैं, जिनमें से कुछ स्टेशन बन चुके हैं तो कुछ के काम जारी हैं। स्कूल एजुकेशन इंडेक्स में Bihar को लगा झटका। एक तरफ जहां Bihar में शिक्षा मंत्री और शिक्षा विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव के के पाठक के बीच तनातनी का माहौल चल रहा, तो वहीं दूसरी ओर केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग द्वारा जारी किए गए प्रदर्शन ग्रेडिंग इंडेक्स 2021-22 में Bihar को बड़ा झटका लगा है। दरअसल इस इंडेक्स में Bihar को नीचे से चौथा स्थान प्राप्त हुआ है। बता दें कि Bihar को कुल चार सौ पैंसठ अंक मिले हैं, जो कि ग्रेड दो में आते हैं। वहीं जिन तीन राज्यों ने Bihar से कम स्कोर प्राप्त किया है उनमें अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और मेघालय शामिल है, जिन्हें ग्रेड तीन में शामिल किया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रदर्शन ग्रेडिंग इंडेक्स भारतीय स्कूल शिक्षा प्रणाली में अंतर्दृष्टि प्रदान करने वाला एक उपकरण है। पीजीआई का एक लक्ष्य राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में स्कूली शिक्षा की स्थिति के बारे में जानकारी प्रदान करना है। मौसम विभाग ने राज्य के कई जिलों में ठनका गिरने की जताई आशंका। Bihar में मानसून पूरी तरह से पहुंच चुका है। ऐसे में पिछले कुछ दिनों से हो रहे बारिश से वजह से लोगों को भीषण गर्मी से काफी राहत मिली है। ऐसे में मौसम विभाग की तरफ से आने वाले तीन चार दिनों के लिए राज्य में बारिश और वज्रपात के साथ मेघ गर्जन होने की संभावना जताई गई है। इसके साथ ही आज को लेकर मौसम विभाग की ओर से राज्य के 28 जिलों में तेज बारिश और वज्रपात को लेकर येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। वहीं कुछ इलाकों में बूंदाबांदी बारिश होने के भी आसार जताए गए हैं। अगले 24 घंटे के भीतर पूर्णिया, सहरसा, सुपौल, अररिया, मधेपुरा, किशनगंज और कटिहार जिले में भारी बारिश देखने को मिलेगी। वहीं राज्य के कई जिले ऐसे भी हैं जहां मानसून का फीकी नजर आ रहा, जिसमें भागलपुर, मुंगेर, पूर्वी एवं पश्चिमी चंपारण, बांका, सिवान, सारण, खगड़िया, जमुई और गोपालगंज शामिल है। अपने जन्मदिन पर सौरव गांगुली ने शेयर किया दिल को छू लेने वाला वीडियो। आज यानी कि 8 जुलाई को भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान में से एक रह चुके सौरव गांगुली का जन्मदिन है, जिन्हें लोग दादा के नाम से भी जानते हैं। बता दें कि आज अपने जन्मदिन के मौके पर अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक ऐसा वीडियो शेयर किया गया जो लोगों के दिलों को छू रहा। वहीं इस वीडियो को शेयर करते हुए उन्होंने कैप्शन में लिखा है कि आप सब अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें, बस कुछ घंटों का इंतजार है।
मालूम हो कि सौरव गांगुली के द्वारा शेयर किया गया यह वीडियो लोगों को खूब पसंद आ रहा और साथ ही वीडियो खूब वायरल भी हो रहा। दरअसल इस वीडियो में सौरव गांगुली ने अपने करियर से जुड़ी कई सारी यादों को शेयर किया है। अपने शतक से लेकर वर्ल्ड कप 2023 समेत करियर के कई अहम लम्हों को फैंस के बीच साझा किया है। बता दें कि सौरव गांगुली ने 113 टेस्ट और 311 वनडे मैच में भारत का नेतृत्व किया है। वहीं दादा ने टेस्ट फॉर्मेट में सोलह शतक जड़े हैं, एक दोहरा भी जड़ा है। उन्होंने टेस्ट में सात हजार दो सौ बारह रन बनाए हैं। सौरव गांगुली ने अपने वनडे करियर में बाईस शतक और बहत्तर अर्धशतक के साथ ग्यारह हजार तीन सौ तिरसठ रन बनाए हैं। सौरव गांगुली ने टेस्ट में बत्तीस विकेट चटकाए हैं। वहीं वनडे में दादा के नाम सौ विकेट दर्ज है। आईपीएल में इन्होंने उनसठ मैच में दस विकेट लिए हैं। बीते दिन हमारे पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कमलेश शर्मा, रंजीत मिश्रा, उमेश ऋषिदेव, अनुज कुमार, नंद कुमार सिंह, कन्हैया कुमार, चंदेश्वर सिंह, राजकिशोर महतो, अनवर कलीम खान, मृत्युंजय कुमार, नन्नू गोलू कुमार, मोहम्मद अफजल मंसूरी, सचिन कुमार, सदुल्लाह पलवी, रवि कुमार राम, जितेंद्र ठाकुर। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में बारिश की क्या स्थिति है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।